भारत की अर्थ व्यवस्था को रफ्तार देता है। आर्थिक राजधानी मुंबई शहर। इस मुंबई की रफ्तार उसकी सडके हैं। देश की सडक निर्मान में नया इतिहास प्रदान मंत्री श्री नरेंदर मोधी जी के नेतरित्व मेर अचा गया है। श्री बाननिय प्रधानमत्री श्री नरेंद्र मोधी जी के करकमलों से आज मुंबई में 6,089 करोड रुपई की लागत से 397 किलोमीटर लंबाई की सडकों का कॉंक्रीटी करण काम शुरू होने जा रहा है। बारी यातायात हर साल मुसलाधर बारिश से होने वाले जल भराव और उससे बनने वाले गड़नों की समस्या से जूचती है और यातायात में अवरोध पैदा होता है। होने जा रहा है जिससे सडके अच्छी बने और हमेशा गड़ों से मुक्त रहें। बची हुई 450 किलो मीटर सडकों का कॉंक्रीटी करण भी आने वाले समय में जल से जल करने के निर्देश महराश्टर की गतिशील सरकार ने दिये हैं। कॉंक्रीट की नई सडके रफ्तार के साथ सुरक्षिता भी प्रदान करेंगी। उच्चेतम गुणबत्ता से बनी पूर्व निर्मित नालियां मजबूती प्रदान करेंगी। तथा यूटिलिटी डक्स के कारण बार-बार खुदाई की जरूरत नहीं रहेगी। जिससे सडकों को लंबी आयू मिलेगी। ट्राफिक को गती मिलने से कार्बन उत्सरजन कम होगा। गाड़ी की माइलेज और पैसों की बचत बढ़ेगी। हर 400 मीटर की दूरी पर बरसाती पानी संजोने वाले सोक पीट बनेंगे। पार दर्शिता से की गई बिडिंग, सर्वश्रेष्ट कमपनिया, कुशल श्रम शक्ति, उच्च गुनवत्ता वाली मशीनरी इन सब का मेल होकर मुंबई की सडकों का कॉंक्रीटी करन नया इतिहास रचने जा रहा है।